नमस्कार दोस्तों, तो स्वागत है आपका इस चैनल पे। तो अभी हम बात कर लेंगे अमृत पानी के बारे में कि अमृत पानी कैसे तैयार करते हैं, इसके लिए क्या सामग्री होती है, या इसको तैयार करने की विधि क्या है, तैयार करने की विधि, ठीक है। और लास्ट में अभी देख लेंगे हम इसके उपयोग कैसे करना है और इसके फ़ायदों के बारे में, इसको फ़ायदों से इसके इसको छिड़काव करने से क्या क्या फ़ायदे होते हैं। तो सबसे पहले बात कर लेंगे अभी इसकी थोड़ी सी इंट्रोडक्शन के बारे में बात कर लेते हैं कि इसको कहाँ पे इस्तेमाल किया जा रहा है, ठीक है। तो बिहार के जमु जमुई ज़िले के केड़िया गांव में एक जीवित माटी किसान समिति करके है, जहां पे किसान समूह है ये एक तरह से एक तरह से, ठीक है, बिहार में। तो वहां पे किसान इसको इस्तेमाल कर रहे हैं, जहां के सभी किसान द्वारा अमृत पानी और साथ में अमृत पानी के साथ साथ वो ब्रह्मास्त्र भी इस्तेमाल करें, जीवामृत के सहारे जैविक खेती कर रहे हैं, ठीक है। बिहार के ये फार्मर्स हैं। तो बिहार में एकमात्र है जो एनपीओपी के अंतर्गत निबंधित है। तो मतलब इसका अमृत पानी का इतना फायदा उनको हो रहा है कि वो और जैविक खेती कर पा रहे हैं। तो इसी इसी के कारण उनको वो एनपी के मतलब national programme for organic production, इसका मतलब है national programme for organic production कि ऑर्गेनिक प्रोडक्शन करने के अंतर्गत ऑर्गेनिक प्रोडक्शन के कारण उनको इस समिति में डाला गया है, ठीक है। एनपी एनपीओपी के अंडर ये निबंधित हैं। तो इसका मतलब फ़ायदा हो रहा है किसानों को अमृत पानी बनाने का। तो इसके लिए अभी हम बात कर लेंगे कि इसको कैसे बनाना है, ठीक है। तो दोस्तों, और इस इस जो जो ये गांव है, जिस गांव के परिवर्तन अवधि के उत्पाद बाज़ारों में उपलब्ध हैं और इस गांव के जो भी उत्पाद हैं वो बाज़ारों में बिक भी रहे हैं। तो ये प्रैक्टिकल चीज़ है, तो अभी इसी के बारे में बात करेंगे हम। तो सामग्री की बात करें तो सबसे पहले हमें गौमूत्र चाहिए एक लीटर, ठीक है। गौमूत्र ये आ गया, ये गौमूत्र चाहिए हमारी इंडिजीनियस जो काउज है या देसी काउज है, ठीक है, उनके उनका एक लीटर चाहिए गौमूत्र। और गोबर चाहिए हमें एक किलोग्राम, और नीम के पत्ते एक किलो चाहिए, नीम के पत्ते आ गए, ठीक है। और अकवन का पत्ता एक किलो। अगर आपको पता हो कि अकवन को हम अक अक भी बोलते हैं, पंजाबी में अक बोलते हैं, हिंदी में आक भी बोल देते हैं या अकवन भी बोल देते हैं। और अगर आपको मैं इसकी पिक्चर दिखाऊँ अकवन, यहाँ पे तो ये साफ नहीं दिखाई दे रहा, तो आपको मैं इसकी पिक्चर दिखाता हूँ अकवन की। तो ये दोस्तों इसको देखिए, अगर आपको ये वाला पौधा आपने देखा हो कहीं, इसको आक बोलते हैं या अकवन का, इसके पत्ते लेने हैं हमने। इसकी एक और भी पिक्चर है ये पास से, ठीक है। ये अकवन का पौधा है, अकवन, या इसको इंग्लिश में बोल देते हैं कैलोट्रोपिस, कैलोट्रोपिस स्पीशीज है ये। तो चलिए दोस्तों अभी अमृत पानी पानी के बारे में बात कर लेंगे। तो हमने ये देख लिया कि अब बेसन एक किलोग्राम चाहिए, गुड़ डेढ़ सौ ग्राम चाहिए। तो ये सारी चीज़ें, गौमूत्र, गोबर, नीम का पत्ता, अकवन का पत्ता, बेसन और गुड़। तो चलिए अभी इसको तैयार कैसे करना है उसके बारे में बात कर लेते हैं। नीम तथा अकवन के एक एक किलो पत्तों को बारीक काट लेते हैं। नीम और अकवन के पत्तों को हमने बारीक कर लेना है, एक एक किलो पत्ते लेने, उनको पीस लेना या बारीक कर लो किसी तरह, पत्थर से या कैसे भी, ठीक है। एक किलो गोमूत्र में एक किलो गोमूत्र में एक किलो ताज़ा गोबर अच्छी तरह मिलाते हैं। फिर अलग से हमने गोबर और गोमूत्र को मिला लेना है एक एक किलो, ठीक है। तथा इसमें डेढ़ सौ ग्राम गुड़ घोल कर मिला देते हैं। डेढ़ सौ ग्राम गुड़ ले लेना हमने जैगरी, ठीक है। और इस मिश्रण में दस लीटर पानी डालकर, जो अभी हमने ये सारा मिश्रण तैयार किया उसमें एक दस लीटर पानी डालना है और एक किलो बेसन को अच्छी तरह मिला देते हैं। फिर बेसन भी डाल देना है। तत्पश्चात उसके बाद नीम एवं अकवन के कटे हुए पत्तों को घड़े में डालकर अच्छी तरह से सभी मिश्रण को मिला देते हैं। ये जो सारा हमने मिश्रण तैयार किया है, चाहे ये पानी का है, बेसन, नीम के पत्ते, गोमूत्र, जैगरी या गुड़ बोलो या अकवन के पत्ते, एक किलोग्राम गोबर, ये सभी को देखिए आपको सामने ये पिक्चर दिखाई दे रही है, आपको ये वाली पिक्चर दिखाई दे रही है, इसमें ये सारी चीज़ें डाल देनी है, ठीक है। एक घड़े में डाल दो या आपको जैसे भी अच्छा लगे, पंद्रह लीटर क्षमता है इसकी आपको इस पिक्चर में, ठीक है। तो क्या करना है, अब ये तो सारी चीज़ें हमने मिक्स कर दी, ठीक है। अब मिश्रण को अच्छी तरह मिलाने के बाद घड़े का मुंह मिट्टी और गोबर से सील कर देते हैं। अब घड़े को मिट्टी से या उसका मुंह है जो मिट्टी या गोबर से सील कर देना है उसको हमने, ठीक है। घड़े को 21 दिनों के लिए स्थिर जगह पर रख देते हैं, मतलब कहीं छाँव में आप शेडी एरिया में रख दीजिए और एक जगह उसको रख दीजिए। 21 दिनों के बाद मिश्रण से अमृत पानी छान कर अलग कर लेते हैं। अब उसको हमने छान कर स्प्रे करना है अपनी फसलों के ऊपर। अब बात करेंगे इसके उपयोग, अब कैसे उपयोग करना है, ठीक है। तो डेढ़ सौ ग्राम अमृत पानी को 15 लीटर की टंकी में डालकर, अब ये डेढ़ सौ ग्राम ही लेना है हमने, सिर्फ जो छान के लेना है डेढ़ सौ ग्राम लेना, और उसको 15 लीटर की टंकी में डालकर पूरे पौधे पर छिड़काव कर सकते हैं। कि मतलब कहने का मतलब है कि पंद्रह लीटर का हमारा पंप होता है, ठीक है, पानी, उसमें हमने डेढ़ सौ लीटर, डेढ़ सौ ग्राम डालना है, ठीक है। और पंद्रह दिनों के अंतराल पर फसलों पर इसका छिड़काव करने से, अब पंद्रह दिनों के बाद अगर हम इसको पंद्रह दिनों के इंटरवल में इसको छिड़काव करेंगे तो क्या फ़ायदा होगा। लास्ट में तो हर एक बंदा यही देखता है कि इसका फ़ायदा क्या होगा। तो फ़ायदा में, फ़ायदे में ये है कि इसमें फूल ज़्यादा आते हैं फसलों के ऊपर तथा कीड़ों का प्रकोप भी कम होता है। तो ये दोस्तों ये किसानों द्वारा आजमाई गई तकनीक है, तो इसको आप ज़रूर इस्तेमाल करके देखें। ये हमारा अमृत पानी इस तरह का दिखेगा, ठीक है, इक्कीस दिनों के बाद। तो इसको इस्तेमाल करके देखें, आपकी फसलों में कुछ ना कुछ तो ज़रूर क्वालिटी इम्प्रूव क्वालिटी आएगी, उसमें इम्प्रूवमेंट आएगी, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अमृत पानी हो गया, जैविक खेती कीजिए। अमृत पानी को भी आपके आपको बता दिया। अब अमृत पानी तो हो गया, अब साथ में जो भी ये ब्रह्मास्त्र है, जीवामृत है, ये भी ये भी वीडियोस बनाई पड़ी हैं इस चैनल के ऊपर, पहले से हैं प्लेलिस्ट नेचुरल फार्मिंग में आप जाइए और वहाँ पे आपको ये सारी वीडियोस जैविक खेती के बारे में कैसे करनी है वो मिल जाएंगी, ठीक है। तो चलिए दोस्तों, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।
I'm standing on the Edge of a cliff, realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from heaven's end with me tonight. I run away.